सब्सक्राइब कीजिए Health Touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, Health Touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं बैद्यनाथ शीत पित्त भंजन रस के बारे में। इसके बारे में पूरी जानकारी आपको देंगे। किन किन औषधियों के मिश्रण से इसको बनाया जाता है, क्या इसके गुण हैं, क्या इसका उपयोग है, कैसे प्रयोग करना होता है, सभी बातें आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए। अगर जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इसका देख लेते हैं। ये पैकिंग जो आप देख रहे हैं ये बैद्यनाथ कंपनी की तरफ से आता है, 10 ग्राम की पैकिंग में है। बात करें इसके रेट की तो अभी का जो इसका रेट है एक सौ उनतीस रुपये है, जो समय के अनुसार कम या ज़्यादा हो सकता है। जैसा कि इस पर लिखा हुआ है, इसका जो गुण धर्म है इसमें शॉर्ट में लिखा होता है मंदाग्नि और रक्तअल्पता के बारे में इसमें बताया गया है, लेकिन ये इसका पूरा परिचय नहीं है। आगे हम विस्तार से इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम आपको इसका कंपोजिशन बता देते हैं, किन किन दवाइयों की मिश्रण से इसको बनाया जाता है। दोस्तों, इसको बनाने के लिए इसमें है शुद्ध पारद, शुद्ध गंधक, कशिश भस्म, ताम्र भस्म, इन सब के इस्तेमाल से इसको बनाया जाता है। इसके अलावा इसमें भृंगराज का स्वरस और सरपुंखा का जो स्वरस होता है उसकी इसमें भावना दी जाती है। इसका पूरा प्रोसेस अगर आपको जानना है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या आप हमारे ब्लॉग पर जाकर भी इसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो इन औषधियों के मिश्रण से इसको बनाया जाता है शराब संपुट यंत्र की सहायता से। अगर बात करें इसके गुणों की तो इसका जो प्रयोग है वह शीत पित्त में इसका प्रयोग किया जाता है, जिसे पित्ती निकलना भी बोलते हैं। इसके अलावा जैसे दाफड़ जो शरीर पर पड़ते हैं, लाल लाल चकते होना जैसे जो समस्या होती है उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। जैसा कि हमने शुरुआत में बताया था कि इसको हम विस्तार से बताएंगे, तो आप देख सकते हैं इसके साथ एक इसका ये मैनुअल इसकी आती है, इसका जो पर्चा होता है इसमें गुण धर्म इसके लिखे हुए हैं। ये भी आप इसको वीडियो को पॉज करके आप इसको पढ़ सकते हैं। हम आपको इसका पूरा परिचय देंगे ही। इसका जो प्रयोग है हलीमक रोग में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा पांडु रोग में इसका प्रयोग किया जाता है, कमला रोगों में, पेट रोगों में इसका प्रयोग किया जाता है, यकृत के विकारों में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा पीलिया में और जो शोथ होता है, सूजन जिसे बोलते हैं, उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा कफज रोगों में भी इसका बहुत अच्छा प्रयोग है।
कफज और गुल्म दोनों में ही काम करता है। इसके अलावा पथरी में काम करता है। इसके बहुत सारे प्रभाव हैं जो आप इसका जब प्रयोग करेंगे तो आप स्वयं इसका प्रयोग का जो प्रभाव होगा वो आप अनुभव करेंगे।
इसके।
इसके अलावा इसका प्रयोग जो वात रक्त होता है उसको दूर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। कुष्ठ रोगों में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा विशेषकर जो इसका प्रयोग किया जाता है वो शीत पित्त, जिसे पित्त उछलना भी बोलते हैं, उसमें इसका प्रयोग ज़्यादातर किया जाता है। ये आपके पेट के सभी रोगों को भी दूर करता है और जो लीवर का जो कार्य होता है उसको सुधारता है। इसके साथ साथ जिन लोगों को पेट की समस्या के कारण रक्त विकार होता है उसके लिए भी ये बहुत ही अच्छी औषधि है। जब भी इसका प्रयोग किया जाता है तो जो गर्म चीज़ें होती हैं उन चीज़ों का परहेज रखना होता है। यहाँ पर कुछ चीज़ें दिखाई गई हैं जिनका आप परहेज कर सकते हैं और आपको क्या इसके साथ लेना चाहिए वो भी इसमें दिखाया गया है। इसको वीडियो को पॉज करके आप इसको विस्तार से पढ़ सकते हैं।
आप
इसको चिकित्सक की देखरेख में प्रयोग कर सकते हैं। इसका जो स्वभाव या प्रभाव है यह पित्त का जो आपके शरीर के अंदर जो पित्त होता है उसका रेचन करता है, उसका शोधन करता है और उसको शमन भी करता है। इसका प्रयोग आप चिकित्सक की देखरेख में कर सकते हैं। एक से दो रत्ती तक की इसकी मात्रा होती है जो समय के अनुसार और रोग के अनुसार इसकी अलग-अलग हो सकती है या चिकित्सक अपने अनुसार भी इसकी मात्रा को बढ़ा या घटा सकते हैं।
तो ये थी जानकारी शीतपीत भंजन रस के बारे में। अगर जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो के संबंध में अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी और भी अच्छी अच्छी जानकारी आपको देते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।